नमस्ते, आज हम कक्षा नौ विज्ञान के पाठ कार्य तथा ऊर्जा Work and energy को पढ़ेंगे। हम इस पाठ के कुछ अभ्यास प्रश्नों को देखेंगे। यह प्रश्न एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तक से लिए गए हैं। हम कुछ महत्वपूर्ण व्यंजकों को देखते हैं जो हमें प्रश्नों को हल करने में सहायता करेंगे। पहला है कार्य, गतिज ऊर्जा, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा और शक्ति। पहला प्रश्न, एक पिंड को धरती से किसी कोण पर फेंका जाता है। यह एक वक्र पथ पर चलता है और वापस धरती पर आ गिरता है। पिंड के पथ के प्रारंभिक तथा अंतिम बिंदु एक ही क्षैतिज रेखा पर स्थित है। पिंड पर गुरुत्व बल द्वारा कितना कार्य किया गया है? क्योंकि प्रथम और अंतिम बिंदु एक ही क्षैतिज रेखा पर हैं, अर्थात गुरुत्व बल की दिशा में पिंड का विस्थापन शून्य है। और हम जानते हैं कार्य बल और विस्थापन का गुणनफल होता है। पिंड पर गुरुत्व बल द्वारा किया गया कार्य भी शून्य होगा क्योंकि विस्थापन शून्य है। दूसरा प्रश्न, 20 किलोग्राम द्रव्यमान पर लगने वाला कोई बल इसके वेग को 5 मीटर प्रति सेकंड से 2 मीटर प्रति सेकंड में परिवर्तित कर देता है। बल द्वारा किए गए कार्य का परिकलन कीजिए। द्रव्यमान पर बल द्वारा किया गया कार्य इसकी गतिज ऊर्जा में आए हुए परिवर्तन के बराबर होगा। द्रव्यमान 20 किलोग्राम है, प्रारंभिक गति 5 मीटर प्रति सेकंड, इससे हम प्रारंभिक गतिज ऊर्जा निकाल सकते हैं जो कि होगी 250 जूल। अंतिम गति हमें दी हुई है 2 मीटर प्रति सेकंड, इससे हम अंतिम गतिज ऊर्जा निकाल सकते हैं 40 जूल। तो गतिज ऊर्जा में आया हुआ परिवर्तन अंतिम गतिज ऊर्जा माइनस प्रारंभिक गतिज ऊर्जा, जो कि होगा माइनस दो सौ दस जूल, क्योंकि गतिज ऊर्जा अंतिम में प्रारंभिक से कम हो रही है, क्योंकि अंतिम गति प्रारंभिक गति से कम है, तो यह कार्य ऋणात्मक कार्य हुआ।
तीसरा प्रश्न, मुक्त रूप से गिरते एक पिंड की स्थितिज ऊर्जा लगातार कम होती जाती है, क्या यह ऊर्जा संरक्षण नियम का उल्लंघन करती है? कारण बताइए। नहीं, यह ऊर्जा संरक्षण नियम का उल्लंघन नहीं करती है, क्योंकि स्थितिज ऊर्जा कम होती जाती है और गतिज ऊर्जा बढ़ती जाती है, जिनका योग अचर रहता है, अर्थात ऊर्जा संरक्षण नियम का पालन होता है। अगला प्रश्न, किसी घर में एक महीने में ऊर्जा की 250 यूनिटें व्यय हुई, यह ऊर्जा जूल में कितनी होगी? हम जानते हैं एक यूनिट ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई है जो कि एक किलो वाट आवर के बराबर होती है, जो तीन दशमलव छः गुणा दस का घातांक छः जूल के बराबर होता है। इस घर में ऊर्जा की 250 यूनिट व्यय हुई हैं, अर्थात 250 किलो वाट आवर ऊर्जा व्यय हुई है, जिसे हम जूल में परिवर्तित करने के लिए तीन दशमलव छः गुणा दस का घातांक छः दो सौ पचास में गुणा करेंगे तो हम पाएंगे कि 250 यूनिट 9 गुणा दस का घातांक आठ जूल के बराबर है। अगला प्रश्न, 40 किलोग्राम द्रव्यमान का एक पिंड धरती से 5 मीटर की ऊंचाई तक उठाया जाता है, इसकी स्थितिज ऊर्जा कितनी है? यदि पिंड को मुक्त रूप से गिरने दिया जाए तो जब पिंड ठीक आधे रास्ते पर है उस समय इसकी गतिज ऊर्जा का परिकलन कीजिए। हम स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक जानते हैं, हमें ऊंचाई दी हुई है और द्रव्यमान भी दिया हुआ है, इससे हम स्थितिज ऊर्जा पाएंगे 2000 जूल। अब हमें आधे रास्ते पर जब पिंड है तो उसकी स्थितिज ऊर्जा निकालनी है। अगर पिंड आधे रास्ते पर है इसका मतलब उसकी ऊंचाई आधी है, तो हम पाँच के स्थान पर दो दशमलव पाँच को रखेंगे तो हम स्थितिज ऊर्जा पाएंगे हज़ार जूल। और ऊर्जा संरक्षण नियम से हम जानते हैं कि प्रारंभिक स्थिति में केवल स्थितिज ऊर्जा थी और गतिज ऊर्जा शून्य थी, तो उनका योग 2000 जूल है और उनका योग अचर रहेगा। इसका मतलब स्थितिज ऊर्जा जब 1000 जूल हो गई है तो उस समय गतिज ऊर्जा ई के है, तो ई के और 1000 जूल का योग भी 2000 जूल के बराबर ही होगा, जिससे हम पाएंगे कि ई के अथवा गतिज ऊर्जा 1000 जूल के बराबर है।
पृथ्वी के चारों ओर घूमते हुए किसी उपग्रह पर गुरुत्व बल द्वारा कितना कार्य किया जाएगा, अपने उत्तर को तर्कसंगत बनाइए। पृथ्वी के चारों ओर घूमते हुए किसी उपग्रह का गुरुत्व बल की दिशा में कोई विस्थापन नहीं होगा, अर्थात विस्थापन शून्य होने के कारण गुरुत्व बल द्वारा उस पर किया जाने वाला कार्य भी शून्य ही होगा। हम यह इसलिए कह सकते हैं क्योंकि यदि गुरुत्व बल की दिशा में विस्थापन होगा तो उपग्रह अपनी कक्षा में स्थिर नहीं रहेगा और पृथ्वी से टकरा जाएगा। अगला प्रश्न, कोई मनुष्य भूसे के एक गट्ठर को अपने सिर पर 30 मिनट तक रखे रहता है और थक जाता है। क्या उसने कुछ कार्य किया या नहीं? अपने उत्तर को तर्कसंगत बनाइए। भूसे के गट्ठर को एक स्थान पर स्थिर रखा जा रहा है, उसे विस्थापित नहीं किया जा रहा है, जिस कारण मनुष्य द्वारा किया हुआ कार्य शून्य है अथवा कोई कार्य नहीं किया गया है। मनुष्य को थकान बल लगाने की वजह से होती है, परंतु हम जानते हैं कि केवल बल लगाने से कार्य किया जाना आवश्यक नहीं है। कार्य के लिए बल और विस्थापन दोनों का होना आवश्यक है। अगला प्रश्न, एक विद्युत हीटर ऊष्मक की घोषित शक्ति 1500 वॉट है। 10 घंटे में यह कितनी ऊर्जा उपयोग करेगा? हम शक्ति के व्यंजक का उपयोग करेंगे तो हम पाएँगे ऊर्जा 1500 गुणा 10 वॉट आर के बराबर होगा, क्योंकि शक्ति की इकाई वॉट है और समय की इकाई आर या घंटे है। तो 1500 गुणा 10 को हम 15000 या 15 किलो वॉट आर भी लिख सकते हैं, जो कि ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई है। तो ये 15 यूनिट के बराबर होगा, या फिर जूल में पाँच दशमलव चार गुणा दस का घातांक सात जूल। अगला प्रश्न, 1500 किलोग्राम द्रव्यमान की कार को जो 60 किलोमीटर प्रति घंटे के वेग से चल रही है, रोकने के लिए किए गए कार्य का परिकलन कीजिए।
कार को रोकने के लिए उस पर उसकी गतिज ऊर्जा के बराबर कार्य किया जाना चाहिए, क्योंकि हम जानते हैं कार्य गतिज ऊर्जा में आए बदलाव के बराबर होगा। वेग हमें दिया हुआ है 60 किलोमीटर प्रति घंटा, जो कि होगा 50 बटा तीन मीटर प्रति सेकंड। इससे हम द्रव्यमान और वेग का इस्तेमाल करके गतिज ऊर्जा निकाल सकते हैं, जो कि होगा दो दशमलव शून्य आठ तीन तीन गुणा दस का घातांक पाँच जूल। तो यह गतिज ऊर्जा प्रारंभिक गतिज ऊर्जा है और हम चाहते हैं कार अंत में रुक जाए, इसका मतलब है उसकी गतिज ऊर्जा अंत में शून्य हो जाए। तो इसका मतलब हमें कार्य, कार पर माइनस दो दशमलव शून्य आठ तीन तीन गुणा दस का घातांक पाँच जूल कार्य किया जाना चाहिए। यह माइनस कार्य है, अर्थात यह ऋणात्मक कार्य है। अगला प्रश्न, निम्न में से प्रत्येक स्थिति में m द्रव्यमान के एक पिंड पर एक बल F लग रहा है। विस्थापन की दिशा पश्चिम से पूर्व की ओर है, जो एक लंबे तीर से प्रदर्शित की गई है। चित्रों को ध्यानपूर्वक देखिए और बताइए कि किया गया कार्य ऋणात्मक है, धनात्मक है या शून्य है। पहले चित्र में हम देख रहे हैं कि विस्थापन की दिशा और यह बल की दिशा है और इन दोनों के बीच में 90 डिग्री का कोण है। तो हम इससे यह अनुमान लगा सकते हैं कि विस्थापन की दिशा जो है और बल की दिशा के बीच में 90 डिग्री का कोण है, जिसका मतलब है बल की दिशा में कोई विस्थापन नहीं हो रहा है। तो हम इस चित्र में कह सकते हैं कार्य शून्य है। दूसरे चित्र में बल की दिशा पश्चिम से पूर्व की ओर है और विस्थापन की दिशा भी पश्चिम से पूर्व की ओर है, अर्थात विस्थापन बल की दिशा में ही हो रहा है। तो इस चित्र में हम कह सकते हैं कि कार्य धनात्मक कार्य है। तीसरा चित्र, इसमें बल की दिशा पूर्व से पश्चिम की ओर है और विस्थापन की दिशा पश्चिम से पूर्व की ओर है। इसमें हम देख सकते हैं कि बल की दिशा विस्थापन की दिशा के विपरीत है। तो हम यह कह सकते हैं कि इस चित्र में ऋणात्मक कार्य हो रहा है।
अगला प्रश्न, मुक्त रूप से गिरता एक पिंड अंततः धरती तक पहुँचने पर रुक जाता है, इसकी गतिज ऊर्जा का क्या होता है? ऊर्जा संरक्षण नियम से हम जानते हैं कि ऊर्जा कभी नष्ट नहीं हो सकती है। ऊर्जा के विभिन्न स्वरूपों का योग हमेशा अचर रहता है। तो पिंड की गतिज ऊर्जा अन्य प्रकार की ऊर्जाओं में परिवर्तित हो जाती है। भले ही उसकी गतिज ऊर्जा शून्य हो जाए, वह अन्य स्वरूपों में, अन्य स्वरूप की ऊर्जाओं में परिवर्तित हो जाती है, जैसे कि ध्वनि एवं उष्ण ऊर्जा। पुनरावृत्ति। आज हमने कार्य तथा ऊर्जा पाठ के कुछ महत्वपूर्ण व्यंजकों को देखा। हमने कार्य, गतिज ऊर्जा, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा और शक्ति के व्यंजकों को देखा और उनकी सहायता से हमने कुछ अभ्यास प्रश्नों का हल किया। यह अभ्यास प्रश्न एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तक से लिए गए थे। शब्दावली। आइए कुछ नए शब्दों को जानें। पहला शब्द काइनेटिक अर्थात गतिज। The energy of a particle can be kinetic and potential. दूसरा एपिटमी अर्थात आदर्श। Arjun is an epitome of determination and focus. तीसरा रेक्टिफाई अर्थात सुधारना। One should check the calculations and rectify the mistakes if any. धन्यवाद।